अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ ज़रीन, आप देख रहे हैं ZARIN KITCHEN। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, Share और Subscribe करना ना भूलें। चलिए बनाते हैं।
आज हम बनाएँगे बहुत ही tasty Andhra style green chicken curry. Andhra style green chicken curry बनाने के लिए मैंने लिया है आधा किलो चिकन, दो हरी इलायची, चार लौंग, दो दालचीनी के टुकड़े और दो तेज़ पत्ता, वन टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट, स्वाद अनुसार नमक, वन टीस्पून धनिया पाउडर, हाफ टी स्पून ज़ीरा पाउडर, हाफ टी स्पून हल्दी, हरा धनिया, पाँच से छः हरी मिर्च, एक प्याज, एक नींबू का रस और एक टमाटर। चलिए बनाना शुरू करते हैं।
गैस पर मैंने कढ़ाई रख दी है, उसमें डालेंगे एक टेबलस्पून जितना तेल। तेल हल्का सा गर्म हो जाए, इसमें हरी मिर्च और प्याज डालकर फ्राई कर लेंगे। ये देखिए, प्याज और हरी मिर्ची हल्की सी फ्राई हो चुकी है, इन पर हल्का सा गुलाबी रंग आ चुका है। अब इसे निकाल लेंगे और इसे ठंडा कर लेंगे। अब उसी कढ़ाई में मैंने चार टेबलस्पून तेल डाल दिया है। अब इसमें डाल देंगे गरम मसाले और इन्हें हल्का सा फ्राई कर लेंगे। ये फ्राई हो चुके हैं। अब इसमें एक बड़ा प्याज जिसे मैंने चॉप कर लिया है वो डाल देंगे और प्याज को अच्छे से गोल्डन कलर आने तक फ्राई कर लेंगे। हाई फ्लेम पर मैंने प्याज को गोल्डन कलर आने तक फ्राई कर लिया है। अब इसमें डाल देंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। इसे भी एक मिनट तक अच्छे से भून लेंगे। ये देखिए, अदरक लहसुन को मैंने एक मिनट तक इसमें अच्छे से भून लिया है। इसकी अच्छी सी खुशबू आने लगी है। अब इसमें डाल देंगे चिकन। चिकन को डालकर इसमें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, चिकन को मैंने प्याज और अदरक लहसुन के पेस्ट के साथ अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसमें डाल देंगे नमक, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, ज़ीरा पाउडर, साथ ही डाल देंगे टमाटर। इन सबको डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, सारे मसालों के साथ मैंने चिकन को अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब चिकन को हम सारे मसालों के साथ तीन से चार मिनट अच्छे से भून लेंगे। जब तक ये भुन रहा है तब तक हम इसका मसाला तैयार कर लेंगे।
अब लेंगे एक मिक्सर का जार, इसमें डाल देंगे हरा धनिया, साथ ही डाल देंगे प्याज और हरी मिर्च जो हमने फ्राई करके रखी थी।
एक नींबू का रस। अब इसे अच्छे से पीस लेंगे। ये देखिए, मैंने इसे अच्छे से पीस लिया है। चिकन को भुनते मुझे चार से पाँच मिनट हो चुके हैं। ये अच्छे से भुन चुका है। अब इसमें डाल देंगे दो टेबलस्पून जितना दही। दही को डालकर अच्छे से मिक्स करते हुए एक मिनट तक इसे और भून लेंगे। दही को डालकर भूनते मुझे दो मिनट हो चुके हैं। ये अच्छे से भुन चुका है। अब इसमें डाल देंगे हरा मसाला जो हमने पीस कर रखा था और उसी जार में एक कप पानी डालकर इसमें डाल देंगे। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे ढक कर 10 मिनट तक चिकन गलने तक मीडियम फ्लेम पर पका लेंगे। चिकन करी को पकते 10 मिनट हो चुके हैं। चलिए खोल कर देखते हैं। ये देखिए, चिकन करी बनकर तैयार है। बस अब गैस को ऑफ़ करेंगे और इसे सर्व करेंगे।
तो ये लीजिए, बहुत ही टेस्टी हमारी Andhra style chicken curry बनकर तैयार है। और अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो आप भी इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट करके बताइए कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी।